नमस्ते, स्वागत है आपका Study LAbs पर। तो आज हम एक कॉन्सेप्ट के बारे में देखने वाले हैं waves के अंदर, जिसको polarization या ध्रुवण कहते हैं। और वैसे तो ये ट्वेल्थ क्लास, इलेवन ट्वेल्थ क्लास का थोड़ा सा टॉपिक है, क्योंकि हम waves कर रहे हैं तो हम उसमें देखने भी वाले हैं। अ, लेकिन ये मत सोचिए कि सिक्स क्लास का बच्चा इसको नहीं समझ सकता, उसके पास भी दिमाग है, वो भी समझ सकता है। मैं कोशिश करूंगा कि उसको भी समझ में आए इस तरीके से मैं ध्रुवण या polarization को समझाऊं। और क्योंकि साउंड भी एक वेव है, इसलिए ये polarization भी हमारे लिए समझना ज़रूरी है। तो polarization, अ, बताने की जगह मैं आपको दिखाता हूं कि polarization होता क्या है या ध्रुवण होता क्या है। सामने सूरज है, अ, और सूरज की पूरी पूरी रोशनी इस वक्त कैमरे में आ रही है। मेरे पास दो ये शीट्स हैं जिनको हम पोलराइज़र ही कहते हैं, और हम देखते हैं कि अगर मैंने एक शीट को रखा तो कुछ किरणें सूरज की अब कैमरे पे पहुंच रही हैं। मैं एक दूसरी शीट, बिल्कुल वही सेम, अ, शीट एक और रखता हूं, अब कुछ और अलग मात्रा में, अ, जो सूरज की किरणें हैं इसके सामने पहुंच रही हैं। लेकिन अब अगर मैं इसको रोटेट करना, इसको घुमाना शुरू करूं, तो आपको दिखेगा कि सूरज की रोशनी बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है, ये शीट आपस में बहुत ज़्यादा ब्लैक हो चुका है और बहुत कम रोशनी अब इसके आर पार हो पा रही है। मैं फिर से एक एंगल पे इसको घुमाता हूँ तो फिर से ये किरणें, अ, बढ़ जाती हैं, और मैं इसको फिर से 90 डिग्री पे घुमाऊं अगर, तो 90 डिग्री पे ये कुछ चेंजेस इसमें हो रहे हैं कि 90 डिग्री घुमाने पे ये आ जाता है और वापस 90 डिग्री घुमाने पे ये चला जाता है। तो जो हमने सूरज में देखा वही हम एलईडी बल्ब में भी देख सकते हैं कि अगर मैं एक पोलराइजर शीट को इसके सामने रखूं और दूसरे को भी इसके सामने रखूं तो अब ये रोशनी हमें दिख रही है, अ, एलईडी की। लेकिन अगर मैं इसको रोटेट कर दूं 90 डिग्री पे तो अब देख रहे होंगे कि आप ये जो एलईडी की रोशनी है काफ़ी कम हो गई है। मैं फिर से 90 डिग्री पे अगर रोटेट कर दूं तो रोशनी, अ, हमें कुछ कुछ दिख रही है, और अगर मैं फिर से इसको रोटेट कर दूं तो ये बहुत ही कम हो गई है। तो polarization या पोलराइज़र का अर्थ यही है कि एक दरवाज़ा है जिससे कुछ पार होके आ सकता है अगर वो खुला हुआ है, और अगर हम उस दरवाजे को बंद कर दें तो वो नहीं आ सकता है। हमने दो तरीके के waves के बारे में पढ़ा है, ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल। अ, एक और पढ़ा है टॉर्शनल, लेकिन अभी हम सिर्फ ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल की बात करेंगे, अ, यानी कि अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंगों के बारे में। अ, तो ये, अ, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने तारों से एक ट्रांसवर्स वेव बनाने की कोशिश की है, और अगर ये जो हमारा दरवाज़ा है, यानी कि जो भी पोलराइज़र है हमारा, उससे अगर हम ट्रांसवर्स वेव को अगर हम ऐसे रखते हैं और इससे ये बड़े आसानी से पार हो सकता है। लेकिन इसी को अगर हम ऐसे रख दें, इसी को अगर हम ऐसे रख दें, ऐसे रखने की जगह ऐसे रख दें, 90 डिग्री पे रोटेट कर दें, घुमा दें, तो अब आपको दिखेगा कि ये जो वेव है इससे पार नहीं हो पा रही है, ये इसमें फंस रही है, अ, ये इसमें फंस रही है कुछ इस तरीके से, और इससे ये पार नहीं हो पा रही है। यानी कि, अ, ऐसे रखने से ये वेव आराम से पास हो रही है, अ, जो हमारी ट्रांसवर्स वेव है, लेकिन घुमा देने से शायद इसको थोड़ी सी दिक्कत इसमें, अ, आएगी। ठीक है, तो ल-, अ, जो ट्रांसवर्स वेव है वो पोलराइज हो सकती है, वो, अ, उसकी डायरेक्शन को हम रोक सकते हैं किसी एक डायरेक्शन में जाने से। लेकिन जो हमारा साउंड है, ध्वनि है, वो कैसा वेव है? वो हमारा है लॉन्गिट्यूडनल, यानी कि अनुदैर्ध्य तरंग है। और वो कुछ इस तरीके से चलता है, इस स्लिंकी की तरह से कि कहीं ये खुलेगा, कहीं ये बंद होगा, कहीं ये खुलेगा, कहीं ये बंद होगा। तो चाहे इसको हम दरवाजे को यानी पोलराइज़र को ऐसे रखें तो भी ये बड़े आसानी से इससे गुजर जाएगा, और चाहे हम इसको ऐसे रखें तो भी इसमें से बड़े आसानी से गुजर जाएगा। तो इस पूरे वीडियो से आपको समझना क्या है कि एक तो वेव पोलराइज हो सकती है, उसका ध्रुवण हो सकता है, किसी डायरेक्शन में हम उसको जाने से रोक सकते हैं और किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में उसको जाने दे सकते हैं। अ, कौन सी वाली वेव को? ट्रांसवर्स को, ऐसा हम कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि साउंड एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है तो लॉन्गिट्यूडनल वेव को हम पोलराइज नहीं कर सकते हैं, हम साउंड का, ध्वनि का ध्रुवण नहीं हो सकता है, यानी कि वो हर डायरेक्शन में सेम तरीके से जाएगी, हम उसको एक डायरेक्शन में जाने से रोक नहीं सकते हैं, वो चारों तरफ जाएगी ही जाएगी। तो ये एक बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है जिसको हम पोलराइजेशन के थ्रू समझ सकते हैं कि हम यहाँ बोल रहे हैं तो कोई कहीं भी खड़ा हो, हमारी आवाज़ उस तक इक्वली पहुँचेगी, इधर वाले को भी, इधर वाले को भी, इधर वाले को भी, आ, किसी भी डायरेक्शन से जाने से हम साउंड को रोक नहीं पाएंगे।